हेलो दोस्तों, नमस्ते। आज स्वागत करता हूं फिर से मैं आपका मेरे नए वीडियो में। मैं आप सभी लोगों को पहले ही बता देना चाहता हूं कि मेरा ये वीडियो किसी भी गैजेट या टेक्नोलॉजी से रिलेटेड नहीं है। मैं आज कोरोना वायरस के ऊपर बात करने जा रहा हूं। हाँ दोस्तों, कोरोना वायरस के ऊपर। अगर आपको अपनी जान प्यारी है और आप अपनी सेहत का ख्याल रखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को देखिए। और अगर आपको कोरोना का कोई डर नहीं है और आप समझते हैं कि आपको कोरोना नहीं होगा, ये कुछ भी नहीं है, फालतू की बात है, तो आप अभी इस वीडियो को छोड़कर जा सकते हैं। दोस्तों, मैं आज कोरोना की बात अपने वीडियो में इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैं बहुत करीब से होकर इसमें निकला हूँ और बच गया हूँ भगवान की दया से कैसे भी करके। तो मैं आज वही सब बातें शेयर करने जा रहा हूँ आप लोगों से कि क्या क्या मेरे साथ हुआ और क्यों मैं आप लोगों के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। एक्चुअली दोस्तों, लास्ट बीस दिन पहले मुझे कंपनी के काम से बाहर जाना पड़ा था, एक्चुअली गुजरात जाना पड़ा था। तो वहाँ से लौटते वक्त मैं और मेरे साथ में मेरा जो कलीग थे वो हम दोनों आ रहे थे। और यहाँ पर आने के बाद में मुझे पता लगा कि मेरा कलीग जो है वो कोरोना पॉजिटिव हो चुका है। अब ऐसे में मैं उसके साथ उसी के साथ पूरा दिन मैंने ट्रेवल किया था और प्लेन में भी उसी के साथ थे हम, घर तक आने तक उसके साथ था मैं। तो लाजमी है मेरा डरना, मुझे बहुत डर लगा। जैसे मुझे पता लगा, उसने मुझे फ़ोन करके बताया कि आप टेस्ट करवा लीजिए, मैं पॉजिटिव आया हूँ, तो मुझे बहुत डर लगा दोस्तों। तो ऐसे में कोरोना सबसे पहले आपके दिमाग पर असर करता है और इतना असर करता है कि आप आप कुछ भी नहीं सोच पाएंगे, आप सीधा सीधा डिप्रेशन में चले जाएंगे। क्योंकि मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ है। लेकिन मैंने हिम्मत नहीं हारी, मैं अपने आप में अप, अंदर से अपने को स्ट्रॉन्ग किया और सोचा कि नहीं ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि अगर आप किसी के साथ हैं और आपने उसको कोरोना है तो आपको हो ही सही, क्योंकि अगर आप अपनी पूरी सावधानी बरत रहे हैं तो ज़रूरी नहीं है आपको कोरोना हो। तो नेक्स्ट डे ही दोस्तों फिर मैंने अपना कोरोना टेस्ट करवाया और जब तक रिपोर्ट नहीं आई बहुत दिमाग में टेंशन रहा, बहुत ज़्यादा टेंशन रही दिमाग में कि क्या होगा क्या होगा, रिपोर्ट में क्या आएगा, पॉजिटिव निकलेगा नेगेटिव निकलेगा। और फाइनली जब रिपोर्ट आई शाम को मेरी तो उसमें नेगेटिव था और वो देखकर मैं काफ़ी खुश हुआ। आप लोगों की दुआएं मेरे काम आई। तो दोस्तों, मैं बताना एक्चुअली आपको ये चाह रहा हूँ इस वीडियो के ज़रिए कि कोरोना बहुत नॉर्मल चीज़ नहीं है। हम सोच रहे हैं कि बहुत नॉर्मल चीज़ है कोरोना, बिल्कुल नहीं है। और ये सीधा सबसे पहले आपके दिमाग पर असर डालता है और जैसे आपका दिमाग काम करना बंद करेगा, आपकी इम्यूनिटी है ना वैसे ही डाउन होने चली जाएगी। तो दोस्तों, मैं ये बोल रहा हूँ कि यार आज भी ना कई लोग मेरी कंपनी में भी, मेरे आस पड़ोस में भी और बाहर में देखता हूँ काफ़ी कई लोग बिना मास्क के आज भी घूम रहे मार्केट में, उनको कोई चिंता नहीं है। कई लोग बोलते हैं अरे कुछ नहीं है, ये कुछ नहीं होता।
भैया ये जिनको हो गया है या जिन्होंने इसे करीब से देखा है या जो बच गए हैं उन उनसे पूछो, कुछ नहीं होता। मैं बताता हूँ आपको, जो मेरा कलीग जो है वो पॉजिटिव हुए, वो कितनी टेंशन में थे मुझे पता है। और कई और भी बंदे हैं जो मेरे ख़ास हैं, मेरे बहुत क्लोज़ हैं, आज वो कम से कम पाँच छः बंदे कोरोना पॉजिटिव हैं और उनकी वजह से मुझे खुद को टेंशन रहती है। तो आप सोचो कि वो खुद जब पॉजिटिव हैं तो उन पे क्या बीतती होगी। तो इसलिए मेरा आप सबसे यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ जब भी घर से बाहर निकलें मास्क ज़रूर लगाएं, बिल्कुल बिना मास्क लगाए घर से बाहर नहीं निकलना है दोस्तों। ये मैं आपसे पर्सनल रिक्वेस्ट करता हूँ, क्योंकि बिना मास्क लगाकर आप निकलोगे तो बाहर जाना बिल्कुल ख़तरे से खाली नहीं है। और मेरा तो ये मानना है कि आज के टाइम पे अधिकतर लोगों को कोरोना है और भारत में जैसा कि आपको पता है हमारे देश में भारत में कितना तेज़ी से ये बढ़ रहा है और जब हमारे आस पड़ोस में आ चुका है तो हमें बहुत ज़्यादा सतर्क रहने की आवश्यकता है। हम आज भी ये सोचते हैं कि नहीं कुछ नहीं है कोरोना, सब सही हो जाएगा या कुछ नहीं है, इसे डरने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा नहीं है भैया, बहुत ज़्यादा डरने की ज़रूरत है। कहावत यह है कि जो डर गया वो मर गया, लेकिन आज के टाइम पे कहावत चेंज हो चुकी है। आज के टाइम पे कहावत है जो डर गया वो बच गया। वो कैसे? जो इंसान डर जाएगा वो अपनी सेफ्टी रखेगा और प्रॉपर मास्क, hand sanitizer का यूज़ करेगा, अपने हाथों को साफ़ रखेगा और बच जाएगा। इसलिए आज के टाइम पे केवल यही कहावत है, जो डर गया वो बच गया। तो भैया डरो कोरोना से, ये बिल्कुल भी नॉर्मल चीज़ नहीं है। ये सीधा आपके दिमाग पर असर करेगा सबसे पहले, और इसमें होता यह है कि आपको पहले पता भी नहीं लगेगा कि आपको कोरोना है। अगर आपको कोरोना है तो आप बिल्कुल स्वस्थ रहोगे, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तीन दिन चार दिन बाद आपको इसके सिम्टम नज़र आने लगेंगे, आपको हल्की सर्दी जुकाम खांसी होगी। उसमें भी आप ये सोचोगे कि नहीं यार नॉर्मल खांसी जुकाम है, अभी मौसम भी बदल रहा है तो हो जाता है, तो कुछ नहीं, आप उसको भी टालोगे, उसमें भी आप नॉर्मल टेबलेट्स वगैरह लेकर के ना आप घूमते रहोगे। लेकिन हो सकता है अगर आपकी इम्यूनिटी अच्छी है तो आपको कोरोना होगा और आपकी बॉडी एंटीबॉडीज आपकी उसको ख़त्म कर देंगी, आपका शरीर खुद उसको ख़त्म कर देगा और आप नॉर्मल हो जाओगे। लेकिन भैया उस दौरान आप कितने लोगों को दे चुके होंगे उस कोरोना को, कितने लोगों में आप फैला चुके होंगे, न तो ये आप जानते हो और न ही ये कोई और जानता है। हो सकता है आप अपनी फैमिली के साथ रहते हैं तो आपको अपनी फैमिली में सबसे मिलते हैं तो उनको भी आप फैला देंगे। आप कहीं बाहर जाते हैं, अपनी कंपनी में जाते हैं, अपने प्लांट में जाते हैं तो वहाँ आप जिनसे भी मिल रहे हैं आप उनको भी फैला देंगे। तो मेरी यही रिक्वेस्ट है कि बिल्कुल सतर्क रहो, मास्क का प्लीज़ यूज़ करो, बिना मास्क के बिल्कुल बाहर ना निकलो। और जब भी आप घर में आएँ तो सबसे पहले सीधा सीधा जा कर के ना बाथरूम में जाएं, और या तो अगर ड्यूटी से आए हैं तो बाथरूम में जाकर नहाएं, बिल्कुल नहा धोकर बाहर निकलें। और अगर वैसे भी अगर आपको बाहर कहीं बाहर जाकर आए हैं तो सीधा आपको सबसे पहले अपने हाथों को धोना है। बिना हाथ धोए आपको कुछ न तो खाना है न पीना है। आपको ये अपनी हैबिट में डालना पड़ेगा कि हमें सबसे पहले अपने हाथ धोने हैं, मुंह पर हाथ लगाना ही नहीं है बिल्कुल भी।
क्योंकि ऐसा करने से ही आप बच सकते हैं corona से, क्योंकि न तो ये दिखाई देता है और न ही इसके जल्दी से सिम्टम पता लगते हैं कि आप पॉजिटिव हैं या नेगेटिव हैं। मैं बहुत करीब से गुजरा हूँ, मेरे पड़ोस में मेरे अभी corona पॉजिटिव है, मैं सच बोलता हूँ, मेरे पड़ोस में corona पॉजिटिव है और मैं बहुत सतर्क रह रहा हूँ अभी, और अपनी फैमिली को, अपने आस पड़ोस वालों को भी बहुत सतर्क रहने को बोल रहा हूँ। लेकिन फिर भी कई ऐसे लोग आज भी हैं जो नहीं सुन रहे हैं, नहीं समझ रहे हैं, घूम रहे हैं, फिर रहे हैं, बिना मास्क लगाए बाहर घूमते हैं। बिल्कुल भी उनको समझना चाहिए कि बहुत एबनॉर्मल चीज़ है, ये आसान चीज़ नहीं है। इसलिए आप सभी से रिक्वेस्ट है, घर पे रहें, जितना हो सके उतना घर पे रहें, बिल्कुल अनावश्यक बाहर ना निकलें। अगर आपको ज़रूरी है काम तो ही जाएं। जो लोग ड्यूटी जाते हैं, जो लोग बाहर अपने काम पे जाते हैं, उनकी मजबूरी है, वो जाएंगे, उनको जाना पड़ेगा, अपना घर चलाना है। लेकिन आप जो भी लोग अपने घर में रह सकते हैं वो प्लीज़ प्लीज़ अपने घर में रहिए, बिल्कुल बाहर मत निकलिए, बिना मतलब तो बिल्कुल बाहर मत निकलिए। यही मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से बताना चाहता हूँ कि जितना सतर्क रहेंगे, जितना डर कर रहेंगे, उतना सुरक्षित रहेंगे और उतना ही आप सेफ़ रहेंगे, अपने परिवार को सेफ़ रख पाएंगे। दोस्तों, मेरी इस जानकारी से आपको अगर थोड़ा भी लगता है कि आपको थोड़ा भी समझ में आता है तो आप अपना सावधान रहिए, सुरक्षित रहिए, और इसी उम्मीद के साथ आपसे अब अगले वीडियो में मिलते हैं।